Hello friends, welcome to Study Beat. आज हम लोग क्लास टेंथ के साइंस में VVI model set objective question देखेंगे, जो आने वाले 2023 बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और यदि इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड में भी शेयर कर दीजिएगा। और इसी तरह का यदि ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट का लिंक है StudyBeat डॉट इन। इस वेबसाइट पे जाके आप बिल्कुल फ्री प्रैक्टिस सेट कर सकते हैं और इस वेबसाइट का लिंक आपका नीचे दिया गया है, वहाँ पे आप जाके सर्च कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। आपके सामने पहला क्वेश्चन है, किस दर्पण का फोकस दूरी ऋणात्मक होता है? क्या होता है बच्चों कि किस दर्पण का फोकस दूरी ऋणात्मक होता है, तो कौन सा दर्पण में आपका हो जाएगा? तो क्या हो जाएगा इसमें आपका अवतल दर्पण में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका बी आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे सेकेंड नंबर में क्या है कि लेंस की फोकस दूरी एफ और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है। लेंस की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है, तो क्या होगा इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए है एफ बराबर आर, ऑप्शन नंबर बी है एफ बराबर R by two, option number C है एफ बराबर R by three, option number D है एफ बराबर आर बाई फोर है बच्चों। तो लेंस की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है आपका, तो क्या हो जाएगा एफ बराबर आर बाई टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्न में से किस माध्यम का अपवर्तनांक सबसे अधिक है। देखिए यहाँ पे क्या दिया गया, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है बच्चों कि किस माध्यम का अपवर्तनांक अधिक है, तो क्या हो जाएगा इसमें आपका हीरा का, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि समान दृष्टि के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की अल्पमत दूरी क्या है। देखिए यहाँ पे चार नंबर में काफ़ी शानदार ये भी है कि समान दृष्टि के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की अल्पमत दूरी क्या हो जाएगा, तो फ्रेंड्स इसमें हो जाएगा 25 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है। पाँच नंबर में है कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है, तो क्या हो जाएगा इसमें आपका लाल रंग, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छः नंबर में निकट दृष्टि को किस लेंस के उपयोग द्वारा संशोधित किया जा सकता है, है ना। निकट दृष्टि दोष को किस लेंस के उपयोग द्वारा संशोधित किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए है अवतल लेंस, ऑप्शन नंबर बी है उत्तल, ऑप्शन नंबर सी है द्विफोकसी लेंस, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से सभी। तो क्या हो जाएगा इसमें आपका, इसमें हो जाएगा अवतल लेंस, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करती है। वैद्युत प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करती है, तो क्या होगा इसमें, इसमें हो जाएगा आपका कि चालक के पदार्थ की प्रकृति पर, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा सेवन नंबर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? देखिए यहाँ पे क्या है, क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए है वाट, ऑप्शन नंबर बी है वाट पर घंटा, ऑप्शन नंबर सी है यूनिट, ऑप्शन नंबर डी है ओम। तो विद्युत शक्ति का जो एसआई मात्रक होता है क्या होता है इसमें आपका वाट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान है, एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान है, क्या होगा इसमें आपका बताइए क्या हो जाएगा इसमें थ्री पॉइंट छः गुने दस का पावर छः जूल, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसमें हो जाएगा आपका हरे विद्युत रोधन वाला तार प्रायः विद्युतमय तार होता है, ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अलेवन नंबर में कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में बायां हाथ का मध्यमा संकेत करती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में बायां हाथ का मध्यमा संकेत करती है। ऑप्शन नंबर ए है चालक पर आरोपित विद्युत बल की दिशा, ऑप्शन नंबर बी है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ऑप्शन नंबर सी है चालक में प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में बायां हाथ का मध्यमा संकेत करती है, तो क्या हो जाएगा इसमें आपका चालक में प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है? बारह नंबर में देखिए काफी शानदार क्वेश्चन ये भी है। क्या हो जाएगा इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए है उत्तर ध्रुव से दक्षिण की ओर, ऑप्शन नंबर बी है दक्षिण ध्रुव से उत्तर ध्रुव की ओर, ऑप्शन नंबर सी है चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा निश्चित नहीं है, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है? तो इसमें हो जाएगा आपका दक्षिण ध्रुव से उत्तर ध्रुव की ओर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाभिकीय ऊर्जा का स्रोत निम्न में से कौन है? नाभिकीय ऊर्जा का स्रोत निम्न में से कौन सा हो जाएगा? तो इसमें हो जाएगा बच्चों आपका यूरेनियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पे देखिए कि कली चूना का रासायनिक सूत्र क्या है? कली चूना का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसमें हो जाएगा कली चूना का जो रासायनिक सूत्र होता है सी ए ओ होता है, कैल्शियम ऑक्साइड होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल के वैद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सा गैस मुक्त होता है? जल के वैद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सा गैस मुक्त होता है? क्या हो जाएगा इसमें आपका? ऑप्शन नंबर ए है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर बी है हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर सी है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दोनों, ऑप्शन नंबर डी है ओजोन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? हाइड्रोजन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? सोलह नंबर में काफ़ी शानदार क्वेश्चन भी है। क्या हो जाएगा आपका इसमें? इसमें हो जाएगा N A H C O three, option number A हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा पदार्थ नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है? सत्रह नंबर में देखिए कौन सा पदार्थ नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है? तो इसमें हो जाएगा आपका अम्ल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अठारह नंबर में देखिए कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होगा? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान लगभग आपका कितना हो जाएगा, है ना? तो कितना हो जाएगा आपका? दस दशमलव पाँच हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि उन्नीस नंबर में निम्न में कौन सा अधातु चमकीला होता है? निम्न में से कौन सा अधातु चमकीला होता है? क्या हो जाएगा इसमें आपका? इसमें हो जाएगा आपका आयोडीन, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा धातु अत्यधिक अभिक्रियाशील है? निम्न में से कौन सा धातु अत्यधिक अभिक्रियाशील है? तो क्या हो जाएगा इसमें आपका? इसमें हो जाएगा सोडियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन परमाणु के बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, है ना? ऑक्सीजन के परमाणु के बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो क्या होता है आपका? छः होता है, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ब्यूटॉन एक कार्बनिक यौगिक है जिसका प्रकार्यात्मक समूह है, तो क्या हो जाएगा इसमें आपका? कीटोन, ऑप्शन नंबर सी हो, हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि नाइट्रोजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं? नाइट्रोजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं? तो क्या हो जाएगा आपका? त्रिआबंध होते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चौबीस नंबर में देखिए एल्किन का समान सूत्र क्या होगा? एल्किन का समान सूत्र क्या हो जाएगा इसमें आपका? तो इसमें हो जाएगा C N H two N हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो, हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, आवर्त आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या कितनी होती है? आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या कितनी होती है? 25 नंबर में तो क्या हो जाएगा आपका, इसमें सात होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु आकार में क्या परिवर्तन होता है? समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु आकार में क्या परिवर्तन होता है? तो आपका परमाणु साइज क्या होता है, बढ़ जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा एंजाइम इमल्सीकृत वसा का पाचन करता है? कौन सा एंजाइम इमल्सीकृत वसा का पाचन करता है? तो क्या हो जाएगा इसमें आपका लाइपेज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, समान प्रकुंचन रक्तदाब होता है। समान प्रकुंचन रक्तदाब होता है, कितना होता है आपका? 120 मिलीमीटर होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण द्वारा बना भोजन पादप के अन्य भागों में किसके द्वारा भेजा जाता है? पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण द्वारा बना भोजन पादप के अन्य भागों में किसके द्वारा भेजा जाता है? तो क्या हो जाएगा इसमें आपका फ्लोएम द्वारा, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तीस नंबर में देखिए, उस पौधों का नाम बताइए जो कलम द्वारा कायिक प्रबंध को प्रदर्शित करता है। तो क्या हो जाएगा इसमें आपका, इसमें हो जाएगा बच्चों आपका गुलाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि काला जार बीमारी किस रोगजनक के कारण होता है? काला जार बीमारी किस रोगजनक के कारण होता है? तो इसमें हो जाएगा आपका leishmania, option number B answer हो जाएगा, ठीक है। बत्तीस नंबर में देखिए, निम्न में कौन सा द्विलिंगी पुष्प है? निम्न में से कौन सा द्विलिंगी पुष्प है? तो इसमें हो जाएगा आपका गुलाब पुष्प, ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मानव में घ्राणग्राही स्थित है। मानव में घ्राणग्राही स्थित है, क्या हो जाएगा इसमें आपका? मानव में घ्राणग्राही आपका स्थित है। थर्टी थ्री नंबर में इसमें हो जाएगा आपको नाकों में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड में भी शेयर कर दीजिएगा। और इसी तरह के यदि ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट का लिंक है नीचे में पीडीएफ डाउनलोड लिंक, इस पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.